जय हिंद साथियों। साथियों, आप लोगों का तहे दिल से स्वागत है मेरे चैनल के ऊपर H B twenty three Anil army rider blogs. दोस्तों, तो आज मैं आप लोगों के लिए एक और नई जानकारी के साथ आया हूं दोस्तों। तो ये जानकारी आप लोगों के लिए निहायत ही ज़रूरी है, तो इसलिए मुझे लगा कि आप लोगों को ये चीज़ें पता होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है दोस्तों। तो दोस्तों, आज का जो Video है बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है और बहुत सारी जानकारियाँ मैं आपको देने वाला हूँ दोस्तों। तो प्लीज़ Video को लास्ट तक जरूर देखें और चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe करना ना भूलें दोस्तों। और इस Video को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ, युवा भाइयों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इस चीज़ का पता लग सके कि मुझे क्या और क्या सही डॉक्यूमेंट अपने साथ ले जाना चाहिए दोस्तों। तो आज मैं बात करने वाला हूं दोस्तों, आज मैं डॉक्यूमेंट्स की जो आपको अग्निवीर भर्ती के लिए जो रेशन भर्ती है और जो open rally bharti है उसके लिए जो डॉक्यूमेंट चाहिए दोस्तों, तो आज मैं उसकी बात करने जा रहा हूँ। तो आप लोग ध्यान से सुनिएगा दोस्तों इस चीज़ को, क्योंकि इंडियन आर्मी में दो तरह की जो है आर्मी भर्ती करवाई करवाई जाती है दोस्तों। एक होती है रिलेशन भर्ती और एक होती है ओपन भर्ती इसको हम दोस्तों। तो <clears throat> यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि दोनों ही भर्ती में जो अलग-अलग डॉक्यूमेंट मांगे जाते हैं वो क्या है, आज इस Video में आपको पता चल जाएगा दोस्तों। अगर आप भी इस Video को अगर देखना चाहते हैं अच्छे से और लोगों के साथ शेयर कर दोगे दोस्तों, तो और लोगों का भी इसमें क्या है तो इसमें बेनिफिट हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों दोनों <coughs> सॉरी दोनों आर्मी भर्ती को आपको अलग-अलग डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट मिलेगी दोस्तों, जो कि आपको, ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना आए दोस्तों। तो दोनों का मैं अलग-अलग तरह से आप लोगों को बताऊंगा और आपको क्या समझने में यहाँ पर दिक्कत नहीं आएगी दोस्तों। और दोस्तों जो इंडियन भर, इंडियन आर्मी भर्ती के द्वारा जो डॉक्यूमेंट्स जारी किए गए हैं वो भी मैं आपको बताता हूं कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको ओरिजिन, जो आपको क्या है इंडियन आर्मी के ओरिजिनल वेबसाइट पर भी आपको पूरे डॉक्यूमेंट की जो लिस्ट है वो भी आपको मिल जाएगी दोस्तों यहाँ पर। तो दोस्तों पहले मैं ओरिजिनल डॉक्यूमेंट जो एक डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी मैं बात कर लूँ पहले, तो क्या-क्या हमको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले बात करता हूँ रिलेशनशिप सर्टिफिकेट हमको चाहिए होता है दोस्तों यहाँ पर। सेकेंडली बात करो दोस्तों यहाँ पर एट्थ, टेंथ और ट्वेल्थ की क्लास की जो ओरिजिनल मार्कशीट है वो चाहिए होती है दोस्तों हमको। उसके बाद दोस्तों हमको चाहिए होता है यहाँ पर डोमिसाइल या नेटिविटी या रेजिस्टेंस सर्टिफिकेट, जो रेजिडेंस सर्टिफिकेट होता है वो चाहिए होता है दोस्तों। उसके बाद हमें अनमैरिड सर्टिफिकेट चाहिए होता है, उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए होता है, उसके बाद करेक्टर सर्टिफिकेट चाहिए होता है, उसके बाद पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट चाहिए होता है, उसके बाद फैमिली फोटो डिटेल्स चाहिए होती हैं दोस्तों। उसके बाद कोविड नाइन्टीन का फ्री है जो एजम्पटोमेटिक है जो वो सर्टिफिकेट चाहिए होता है यहाँ पर। उसके बाद जो है नो रिस्क सर्टिफिकेट चाहिए होता है, उसके बाद आधार कार्ड, पैन कार्ड और बैंक पासबुक चाहिए होती है दोस्तों। उसके बाद चाहिए होता है वेरिएशन एफिडेविट चाहिए होता है जिसमें नेम, एज और एड्रेस होना चाहिए दोस्तों आपका, और 30 पासपोर्ट साइज फोटो चाहिए होते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जो है जो है ये भर्ती के अंदर लगते हैं दोस्तों। तो दोस्तों आपको बता दूं कि आर्मी की जब रिलेशन भर्ती जब आप देखने जाते हो तो भर्ती के पहले दिन से ही आपके सभी डॉक्यूमेंट चेक किए जाएंगे दोस्तों। आपको बता दूं कि आर्मी रिलेशन भर्ती जब जाते हो तो पहले दिन से ही आपके डॉक्यूमेंट चेक किए जाते हैं, उसके बाद ही आपको भर्ती देखने देते हैं दोस्तों। अगर आप गलती से एक या दो डॉक्यूमेंट नहीं लेकर गए तो आपको टाइम नहीं दिया जाएगा उनको बनवाने के लिए दोस्तों।
हो सकता है दोस्तों कि आप एक दो डॉक्यूमेंट और गलती से नहीं लेके गए तो उसके लिए आपको वहाँ पर टाइम भी कुछ वो दे सकते हैं, वो उनके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको टाइम वो देंगे दोस्तों वहाँ पर। तो दोस्तों अब बात करते हैं यहाँ पर हम क्या है Army Agniveer Relation भर्ती के लिए जो डॉक्यूमेंट जो रिक्वायर्ड हैं वो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि रिलेशन भर्ती के लिए हमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं। दोस्तों सबसे पहले तो हमारे पास हमें लगेगा army relationship certificate with round stamp, वो या तो सेंटर का या रेजिमेंट है तो रेजिमेंट का दोस्तों। उसके बाद सेकेंडली बात करूं एट्थ, टेंथ और ट्वेल्थ क्लास की जो है पास की जो है ओरिजिनल मार्कशीट चाहिए दोस्तों, रिजल्ट कॉपी नॉट वैलिड है दोस्तों, रिजल्ट कॉपी नहीं दोस्तों, वहां पे ओरिजिनल मार्कशीट चाहिए दोस्तों। उसके बाद बताऊं आपको कि डोमिसाइल सर्टिफिकेट, नेटिविटी या रेजिडेंस सर्टिफिकेट, इन तीनों में से आपके पास एक सर्टिफिकेट होना चाहिए दोस्तों। उसके बाद बात करूं अनमैरिड सर्टिफिकेट, वो भी छः महीने के अंदर बनाया हुआ होना चाहिए, वही वैलिड है दोस्तों यहाँ पर। उसके बाद है caste certificate for S C, S T, O B C and other backward class class जो है उसके लिए है, तहसीलदार के सिग्नेचर होना चाहिए दोस्तों उस सर्टिफिकेट के ऊपर। उसके बाद नेक्स्ट बात करूं दोस्तों तो वो है caste certificate for general category, वो होना चाहिए प्रधान या सर, जो प्रधान या सरपंच है उसके वहां पर साइन किया हुआ होना चाहिए वो सर्टिफिकेट, ये जनरल कैटेगरी के लिए। उसके बाद character certificate for school, character certificate जो स्कूल से आपको मिलता है वो भी होना चाहिए आपके पास, वो भी सिक्स मंथ के अंदर जो है वैलिड होना चाहिए दोस्तों। उसके बाद पुलिस वेरिफिकेशन या एसपी करेक्टर सर्टिफिकेट, वो भी सिक्स मंथ के अंदर बना हुआ होना चाहिए दोस्तों, वो तो उसकी भी पुलिस वेरिफिकेशन और एसपी सर्टिफिकेट भी आपको छः महीने के अंदर चाहिए दोस्तों। उसके बाद दोस्तों चाहिए आपको फैमिली फोटो डिटेल्स, फैमिली के साथ फोटो एक डिटेल्स चाहिए दोस्तों। उसके बाद next Aadhaar card, PAN card और आपकी बैंक पासबुक चाहिए दोस्तों। उसके बाद आपका क्या चाहिए यहाँ पर वेरिएशन एफिडेविट चाहिए जिसमें आपका नेम, एज और एड्रेस होना चाहिए, वो भी रुपीज़ जो है ट्वेंटी स्टैम्प पेपर का होना चाहिए या पब्लिक एफिडेविट होना चाहिए दोस्तों वो। तो उसके बाद होता है सेल्फ एफिडेविट भी चाहिए दोस्तों एक, और उसके बाद चाहिए आपको स्पॉन्सरशिप सर्टिफिकेट अगर है तो। उसके बाद आपको चाहिए 20 जो है passport size photo with background जो उसका होना चाहिए, ब्लू ऑब्लिक रेड होना चाहिए दोस्तों। उसके बाद कोविड नाइन्टीन का जो फ्री जो ये एजम्प्टोमेटिक जो सर्टिफिकेट है वो चाहिए आपको। उसके बाद नो रिस्क सर्टिफिकेट चाहिए दोस्तों। उसके बाद बॉन्ड ऑफ इंडेमनिटी चाहिए, जो सर्टिफिकेट चाहिए बॉन्ड ऑफ इंडेमनिटी, वो भी आपको चाहिए। उसके बाद आपको चाहिए एनसीसी या स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट चाहिए, ये नॉट कंपलसरी है, कंपलसरी नहीं है, अगर है तो ठीक है, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों। तो ये थी दोस्तों कुछ <coughs> कुछ डॉक्यूमेंट्स जो आर्मी भर्ती के अंदर जो है चाहिए होते हैं दोस्तों। अभी बात करते हैं, ये तो रिलेशनशिप भर्ती के अंदर हो गया। अभी बात करते हैं दोस्तों हम ओपन भर्ती रैली। ओपन भर्ती रैली में बता दूं कि ओपन भर्ती रैली में पहले कोई भी डॉक्यूमेंट क्या है नहीं देखे जाते हैं दोस्तों, एक दो को छोड़कर वो आपको बता देंगे कि आपको कौन कौन से क्या है कौन कौन से आपको बता दिए जाएँ कि आपका दौड़ लग जाती है। तो वो जो उसके बाद क्या है, आपको पूरे डॉक्यूमेंट क्या है चेक करने होते हैं और फिर आपको ये टाइम दे दिया जाता है कि बनवाने के लिए वो डॉक्यूमेंट्स कि आपको आर्मी ज्वाइनिंग, आर्मी में ज्वाइनिंग होती है तो आपको ये डॉक्यूमेंट बनाने के लिए टाइम दे दिया जाता है दोस्तों। तो वहाँ पर एक दो डॉक्यूमेंट ही वहाँ पर क्या है छोड़कर बस बाकी आपको कौन कौन से हैं वो बता दिए जाते हैं दोस्तों कि वो कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपके पास नहीं है तो आपको ये बनाने के लिए वो टाइम दे देंगे दोस्तों वहाँ पर। और आपको बता दूं दोस्तों कि भर्ती देखने जाओ तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट वो पहले मांगते हैं दोस्तों, वो भी मैं बता देता हूं। ओपन भर्ती रैली में वो मांगते हैं दोस्तों एट्थ, टेंथ, ट्वेल्थ क्लास की जो मार्कशीट है वो, और जिस ट्रेड में भर्ती देख रहे हैं उस हिसाब से और दूसरे हिसाब से दूसरे आपके पास जो है एडमिट कार्ड होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। ये दोनों डॉक्यूमेंट्स पहले जरूरी है दोस्तों, तो ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने जरूरी है दोस्तों स्टार्टिंग में। उसके बाद अभी बात करते हैं हम ओपन भर्ती रैली के लिए जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो कौन से रिक्वायर्ड हैं दोस्तों। तो admit card, passport size photo current का जो लेटेस्ट है, उसके education certificate, domicile certificate, caste certificate, religion certificate, school character certificate, उसके बाद करेक्टर सर्टिफिकेट, अनमैरिड सर्टिफिकेट, उसके बाद आपको रिलेशनशिप सर्टिफिकेट नॉट कंपलसरी है, NCC oblique sports certificate not compulsory है, और दोनों में से अगर आपका है तो आप दे सकते हो। उसके बाद एफिडेविट मिस्टेक, उसके बाद आपको single bank account, PAN card और आधार कार्ड दोस्तों। तो दोस्तों अगर आप और भी जानकारी चाहते हैं तो आप मुझे बीच कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पर जो है मैंने आपको पूरे डॉक्यूमेंट्स और सर्टिफिकेट कैसे बनवाना है, कैसे बनाना है, कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट्स चाहिए दोस्तों, वो मैंने आपको बता दिए हैं। और दोस्तों और आ, अगर आप पूरी डिटेल जानना चाहते हैं कि आपको डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से कहाँ पर कैसे करने, कैसे बनवाने हैं, तो वो भी आपको जाके जब आप एक वेबसाइट के ऊपर जा सकते हैं W W dot join Indian army dot N I C dot in पर जाकर यहाँ पर आपको पूरे डॉक्यूमेंट्स की डिटेल मिल जाएगी और कौन सा सर्टिफिकेट कैसे बनवाना है वो भी आपको इस वेबसाइट के ऊपर दोस्तों जानकारी मिल जाएगी। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और अपना अपना सर्टिफिकेट वहाँ पर उस साइट पर जाकर जरूर बना, आप पता करें दोस्तों कि कैसे बनता है, उस वहाँ पर उस साइट के ऊपर आप जरूर जाएं दोस्तों। उसके ऊपर से आपको अगर ये जानकारी अच्छी लगी हो मेरे द्वारा दी गई दोस्तों, तो और भी लोगों तक इसको जानकारी को शेयर करें ताकि और और भी लोगों की क्या हेल्प हो जाए दोस्तों। तो दोस्तों <clears throat> सेना भर्ती में कैसे भी उम्मीदवार, कोई भी व्यक्ति भारतीय सेना के संगठन या अधिकारियों के संदर्भ होने का दावा करता है तो इस दावे के साथ हम आपको कहना चाहते हैं कि ऐसा कुछ भी संभव नहीं है। आप सेना भर्ती होने के लिए किसी भी प्रकार के दलालों या धोखेबाज से सावधान रहें दोस्तों। आप खुद भी दलाल के झांसे में आने से पहले जांच लें और उसकी शिकायत भर्ती संबंधी ऑफिसर से जरूर करें दोस्तों। तो दोस्तों अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक कर दे, शेयर कर दे और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।